लास्ट क्लास में जो हमने डिस्कस किया था, हमने किया था कि भाई हमारे पास जो एंगल है, एंगल को हम मेज़र कर रहे थे, तो हम एंगल को मेज़र करते हैं डिग्री में और रेडियन। ठीक है जी। जी, तो हम एंगल को मेज़र करते हैं डिग्री में और रेडियन में। हमने सिर्फ ये कहा था, अगर आप शॉर्ट में करो कि भाई 360 डिग्री 2 पाई रेडियन होता है। जो कंप्लीट एक एंगल होता है, वन रिवॉल्यूशन की जो हम बात करते हैं, तो डिग्री में वो 360 होता है और रेडियन में 2 पाई होता है। तो हमने फिर इसको यहाँ चेंज कर दिया था कि 180 degree is equals to pi radian। फिर हमने कहा था कि 1 degree is equals to pi by 180 radian। तो अगर आपको कभी डिग्री से रेडियन में चेंज करना होगा तो आप मल्टीप्लाई करेंगे पाई बाई 180 से, ये हमने आपसे कहा। जैसे अगर आपसे कहा जाए कि 45 डिग्री क्या होता है, तो 45 को पाई बाई 180 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो पाई बाई 4 आ जाएगा। लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि भाई 1 रेडियन क्या होगा, तो 1 रेडियन होगा 180 अपॉन पाई डिग्री। तो अब अगर आपसे कहा जाए कि नहीं रेडियन से डिग्री में चेंज करिए, तो आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 180 बाई पाई से। तो जैसे यहाँ पे पाई बाई 4 है, पाई बाई 4 इन रेडियन, इसको आप क्या करिए, चेंज करिए डिग्री में, तो पाई बाई 4 को 180 बाई पाई से मल्टीप्लाई कर दिया। अल्लाह रहम, बहुत तेज हवा है, या अल्लाह तू रहम कर। तो एक तो हमने ये पढ़ा था सिर्फ कि भाई डिग्री से रेडियन और रेडियन से डिग्री। दूसरा हमने करा था कि भाई 1 degree is equals to 60 minutes, minute. ठीक है बेटे, यहाँ पे मिनट्स टाइम वाली बात नहीं हो रही है, यहाँ स्मॉल एंगल की हम एक यूनिट ले रहे हैं मिनट, और 1 minute is equals to 60 second, ये हमने किया था। और तीसरा हमने लिया था कि एंगल का जो फॉर्मूला है, angle is equals to arc upon radius.
और ये जो एंगल होता है ये रेडियन में होता है, S by are. तो सिर्फ इतना लिया था। अब इस पे पहले एक क्वेश्चन ले लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। आपको बहुत अच्छी चीज़ सिखाएंगे आज, जो आपके पूरे चैप्टर में काम आएगी और ये सब बच्चों को समझनी ज़रूरी है। सब बच्चों को जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ट्रिग्नोमेट्री में होती है वो जो आज इंशाल्लाह क्लास होगी उसी में से प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होती है, तो वो आज समझ लेंगे तो इंशाल्लाह ये आने वाली प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है जो आपकी बुक का भी है, NCERT की फर्स्ट एक्सरसाइज का। आपसे क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, बताइए इसको। आपसे कह रहा है if in two circles arc of the same length subtends angle of 60 degree and 75 degree at the center, find the ratio of their radii. आपके पास टू सर्कल्स हैं और उनके आर्क जो हैं सेम लेंथ के हैं, तो इसका मतलब ये अगर टू सर्कल्स हैं तो आर्क होंगे S1 और S2 और दोनों का लेंथ सेम है, S ले लिया, और उनके एंगल जो हैं थीटा 1 दिया हुआ है 60 डिग्री और थीटा 2 दिया हुआ है 75 डिग्री।
Sir हो गया।
ठीक है, आपसे कह रहा है find the ratio of their radii, तो रेडियाई का रेशो चाहिए R1 और R2। तो अभी जो हमने लिया था फॉर्मूला कि theta is equals to S upon R, तो R is equals to S upon theta, ये बस। वैसे तो थीटा जो है आपका रेडियन में होता है, लेकिन यहाँ रेडियन चेंज करो फिर बात वहीं आ जाएगी क्योंकि रेशियो निकालना है। तो खैर R1 upon R2 जो होगा वो आपका होगा S1 upon theta 1 and S2 upon theta 2। तो S1 आपका S है और थीटा 1 आपका 60 है, S2 आपका S है और थीटा 2 आपका 75 है। तो ये हमारे पास है। अगर ये हमारे पास है तो ठीक है, S से S cancel हो जाएगा और 15 4 जा और 15 5 जा, तो 5 ऊपर आएगा 4 अपॉन में आएगा, तो 5 बाई 4, तो रेशो होगा 5:4। ठीक है सर, हाँ जी सबको क्लियर है?
सो रहे हैं जाग रहे हैं? हाँ जी डॉक्टर अनम, अनम फातिमा, हेलो।
Yes sir, clear है।
अच्छा आयान, आयान
Yes sir.
समझ में आ रहा है?
Yes sir.
Daniyal, कुछ बच्चे तो हैं हमारे रेगुलर रहते हैं, कुछ तो बस कभी कभी आते हैं कभी चले जाते हैं। हाँ भाई दानियाल,
यस सर, आ रहा है।
हाँ अयूब, अयूब साहब हैं, आवाज़ आ रही है? अब बताइए क्या कहें। असद,
Yes sir.
Ruqaiya, Ruqaiya हैं?
Yes sir.
देखो अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ करेंगे, इसलिए मैंने आपको जगाया है कि अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ करेंगे। देखो हमने जो बेटा आज तक पढ़ा है वो पढ़ा है ट्रिग्नोमेट्री। जो आपने पढ़ा है अभी तक 10th में, वो आपको इतना छोटा लगेगा अभी 11th की ट्रिग्नोमेट्री के सामने कि वो तो हमने मजाक किया था, जैसा Maths के सामने टेबल सीखे हो कि टेबल सीखना कोई Maths थोड़ा ही है, वो तो एक जस्ट काउंटिंग है। अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर कर दे, अल्लाह मखलूक सड़कों पे है, बगैर घरों के है, बगैर छतों के है, या अल्लाह रोजी भी है खेतों में, अल्लाह रहम कर दे, गुनाह हमारे ही हैं, तो रहीम है। हमने जो पढ़ा है हमारे पास वो बेसिक है। अब देखो जरा, सीखो जरा ध्यान से। हमारे पास क्या होता है, क्वाड्रेंट होता है, ठीक है जी। तो क्वाड्रेंट हमारे पास होता है 0 से 90 फर्स्ट क्वाड्रेंट, और 90 से 180 सेकंड क्वाड्रेंट, और 180 से 270 थर्ड क्वाड्रेंट, और 270 से 360 फोर्थ क्वाड्रेंट। तो ये हमारे पास 4 क्वाड्रेंट्स। 0 से 90 is first, या अल्लाह, 90 से 180 सेकंड। ये बेटे सबसे ज्यादा बेसिक है, मतलब बेसिक नहीं कहूंगा, बेस है ट्रिग्नोमेट्री का, तो इसको समझ लो सब बच्चे, बस प्रॉब्लम होती है इस वाली एक्सरसाइज में। 180 से 270 थर्ड और 270 से 360 फोर्थ। अब होता क्या है, अभी तक जो आपने पढ़ा है sine, cos, tan, cosec, sec, cot, sometime आपने 10th में अगर ध्यान दिया हो, कभी कभी लिखा हुआ आता था कि साइन मैं लिख दूं, सपोज करो theta plus 30 is equals to suppose इस तरह से cos 20, और मैं आपसे कह दूं theta is acute below 0 to 90, ऐसे लिखा होता था। तो हम कहते थे थीटा 0 से 90 इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, because वहां पे सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट की ही बात हो रही थी। लेकिन अब यहाँ फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात नहीं करेगा, अब तो यहाँ 720 डिग्री की भी बात कर सकता है, ठीक है, 1080 की भी बात कर सकता है, अब 0 से 360 ही नहीं। तो अब जरा आप यहाँ ध्यान से देखो, हमारे पास क्या है, अभी तक जो हम कर रहे थे ये हमारे पास ट्राइंगल है, आपको सिर्फ साइन देखना है कि प्लस है या माइनस है। ये हमारे पास ट्राइंगल है फर्स्ट क्वाड्रेंट में। अगर हम इस एंगल को लेते हैं तो इसके सामने परपेंडिकुलर जो होगा वो पॉजिटिव होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और जो बेस होगा वो भी पॉजिटिव होगा। तो परपेंडिकुलर भी पॉजिटिव, बेस भी पॉजिटिव, और ये जो डिस्टेंस है हाइपोटेनिस, ये डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस तो हम न्यूट्रल ही लेते हैं। साइन हमें परपेंडिकुलर और बेस का देखना था। तो अब आप मुझे सोच के बताओ कि इस वाले क्वाड्रेंट में P by H positive होगा या नेगेटिव होगा?
Positive.
Positive.
P by H है ना, और B by H
Positive.
Positive.
और P by B,
Positive.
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 और जब ये पॉजिटिव है तो इनके रेसिप्रोकल भी पॉजिटिव होंगे। अगर एक नंबर पॉजिटिव है फ्रैक्शन तो उसका रेसिप्रोकल भी पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पे इस क्वाड्रेंट में ऑल रेशियोज पॉजिटिव होते हैं, ऑल। अब आ जाओ सेकंड वाले क्वाड्रेंट में। अगर हम सेकंड क्वाड्रेंट की बात करें तो हमारे पास क्या है, ये एंगल है, तो इसके लिए परपेंडिकुलर जो होगा आपका वो हो जाएगा पॉजिटिव, वाई ऊपर, लेकिन बेस जो होगा वो नेगेटिव होगा। अब बताओ P by H क्या होगा इस क्वाड्रेंट में,
Positive.
Positive होगा।
लेकिन B by H क्या होगा
नेगेटिव.
Negative.
Negative.
और P by B क्या होगा?
Negative.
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 Plus minus minus. तो सिर्फ साइन जो है वो पॉजिटिव आया, सेकंड वाले Quadrant में साइन पॉजिटिव आया।
Sine और cosec.
अगर साइन पॉजिटिव आ रहा है तो उसका रेसिप्रोकल तो आना ही है, रेसिप्रोकल की तो हम बात नहीं कर रहे अभी, ठीक है।
हाँ नहीं है।
अब आ जाओ थर्ड क्वाड्रेंट में।
थर्ड क्वाड्रेंट में अगर आप ये एंगल लोगे तो आपका जो परपेंडिकुलर है सामने वो नेगेटिव होगा और जो बेस है वो भी नेगेटिव था। तो अब अगर आप P by H consider करोगे तो P by H क्या होगा
Negative.
Negative.
और B by H
Negative.
Negative.
और P by B,
Positive.
Positive.
हाँ, तो tan जो है वो पॉजिटिव है, तो tan और उसका रेसिप्रोकल cot positive. ठीक है भाई। अब आ जाओ फोर्थ क्वाड्रेंट में जरा।
होना।
अब फोर्थ क्वाड्रेंट में जो परपेंडिकुलर आएगा, बेटे माइक को ध्यान रखो अगर पीछे आवाज आ रही है तो। अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में आप थीटा ले रहे हो तो सामने परपेंडिकुलर होगा डाउनवर्ड्स नेगेटिव, लेकिन बेस होगा पॉजिटिव। तो इस फोर्थ क्वाड्रेंट में P by H क्या होगा?
Negative.
Negative होगा।
Yes, और B by H
Positive.
Positive.
और P by B,
Negative.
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 तो इसका मतलब cos positive है।
Yes.
ठीक है, समझाने के लिए बनाया है, हमें इसकी जरूरत नहीं है। हमें तो अब देखो इधर ध्यान से, हमारे पास ये फोर क्वाड्रेंट्स हैं। पहला क्वाड्रेंट है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, ठीक है। और फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वाड्रेंट की जब हम बात करते हैं, बस एक पार्ट तो यहीं खत्म हो गया आपके एक्सरसाइज का, सेकंड का एक और पार्ट रह जाएगा तो उसे अभी हम समझेंगे। तो जब हमारे पास फोर्थ क्वाड्रेंट होते हैं तो अभी आपका चल रहा है स्कूलिंग माशाल्लाह से, अभी आप स्कूल में हो, लेकिन अब आप स्कूल के बाद जाओगे इंशाल्लाह कॉलेज। तो बस यही करना है, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, ठीक है sir. All sine tan cos, after school to
College.
ऐसे पढ़ना।
college, हाँ बस ये ऐसे ही करते थे बस। तो आफ्टर स्कूल टू कॉलेज का मतलब ये है कि भाई पहले वाले क्वाड्रेंट में ऑल, दूसरे में साइन एंड रेसिप्रोकल, तीसरे में टेन एंड रेसिप्रोकल और चौथे में cos and reciprocal. Sir clear है ये चीज? इसको Use करेंगे बहुत सारी जगह।
Yes sir.
अब इस पे छोटे छोटे से क्वेश्चन आते हैं। अब क्वेश्चन सुनो, क्वेश्चन क्या आते हैं हमसे, क्या कहता है, अभी तक जो हमने पढ़ा था 10th में, हमने पढ़ा था कि भाई साइन थीटा जो है सर 3/5 है, 3/5। आपसे कह दे कॉस थीटा निकालो, लेकिन आपसे क्या कह दे कि sir theta belongs to second quadrant, ये कह दे आपसे theta belongs to second.
Second quadrant.
Second.
अब एक तो चीज ये समझ लो बेटे, अब आप 10th में नहीं हो कि P by H और B by H से क्वेश्चन सॉल्व करोगे कि भाई साइन होता है P by H, Pythagoras लगाओ, बेस निकालो, फिर कॉस थीटा निकालो। नहीं, अब हमें निकालना है फॉर्मूले से। तो फॉर्मूला क्या है अगर आपको याद हो, फॉर्मूला होता है cos square theta is equals to 1 minus sine square theta. Yes और no?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, तो चाहे तो cos square निकाल लो चाहे cos निकाल लो।
Yes sir.
तो अगर cos निकालोगे तो डायरेक्ट लिखना सीखो plus minus under root 1 minus sine square theta, क्योंकि जब आप अंडर रूट लोगे तो फिर प्लस माइनस आएगा, तो plus minus under root 1 minus sine square theta ये आएगा। चलो सर अब इसे सॉल्व करो तो क्या आएगा sir, plus minus under root sine theta है सर 3/5, 3/5 का स्क्वायर हो जाएगा 9/5, ये हमारे पास आ गया 9/25, तो 25 माइनस 9 होगा 16/25, 16 का स्क्वायर रूट होता है 4, 25 का होता है,
Sir -4/5.
Minus plus minus 4.
ठीक है सर। तो cos Theta आ गया सर प्लस माइनस 4/5। अब यहाँ आपको ध्यान रखना है कि थीटा सेकंड में है, very good
Sir minus आएगा।
Sir minus आएगा।
very good very good. तो हमें ध्यान रखना है थीटा हमारा सेकंड में है और हम निकाल रहे हैं कॉस, तो कॉस सेकंड में क्या होता है, cos theta in second is negative, तो आपके पास क्या हो जाएगा -4/4।
Minus.
सबको ये बात समझ में आई क्या?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ भाई, सब बच्चों को समझ में आ गई ये बात?
Yes sir.
चलो देखो एक क्वेश्चन करके दिखाओ, एक क्वेश्चन आप लोग करो। tan theta जो है, tan theta जो है -1/3 दिया हुआ है, -1/3,
-1।
थीटा दे दिया फोर्थ क्वाड्रेंट में, फोर्थ में। आपसे कह रहा है कि सर कॉस थीटा बताओ, कोशिश करो। Tan theta is -1/3 and find cos theta where theta belongs to fourth quadrant.
कितना पानी भर देने?
Sir under root 3/2.
बहुत अच्छे, शाबाश।
और सब बच्चे बताओ बेटे, जिसको समझ में नहीं आ रहा प्लीज पूछेगा, वो शर्माओ मत। अब तो मैं सामने भी नहीं हूँ, डांटने का भी नहीं, मारने का भी नहीं, डांट तो दूंगा खैर, मारने का तो नहीं कम से कम, तो इतना डरो मत। और अभी स्कूल खुले नहीं है, एग्जाम्स हो नहीं रहे हैं, तो आराम से सीखते चलो, जल्दबाजी कुछ है नहीं। यहाँ भी समझ में ना आए तो एक बार दोबारा से पूछो, वापस पूछो आके, इंडिविजुअल पूछो मैसेज में। मैं वीडियोस भी डाल रहा हूँ यूट्यूब पे बना के, उसको देख लो। तो प्लीज जितने बच्चे माशाल्लाह क्लास कर रहे हैं वो माशाल्लाह एक एक बच्चा सीखता चले, शर्माओ मत। हाँ भाई, अब देखो होगा क्या। देखो tan theta की जो रिश्तेदारी है वो है sec theta के साथ। sec square theta होता है 1 प्लस tan square theta. तो tan theta है 1/3, तो 1/3 का स्क्वायर हो जाएगा 1/9। क्या हो जाएगा भाई? 1/9। इसको प्लस करोगे तो 9 प्लस 1 10, 10/9 हो जाएगा। तो ये है sec square theta. इसका अंडर रूट लेंगे, जब इसका अंडर रूट लेंगे तो sec theta आएगा sir ji plus minus under root 10/3। अगर sec ये आएगा तो cos इसका रेसिप्रोकल होता है, तो cos आएगा सर प्लस माइनस 3/√10। अब चेक करना है कि क्वाड्रेंट कौन सा है, तो क्वाड्रेंट था फोर्थ, फोर्थ में cos कैसा होता है भाई?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव होता है, गुड। तो cos theta in fourth is positive, तो आपका आ गया बेटे cos theta is equals to 3/√10। तो पहला पार्ट तो ये था सर, सही है। तो आपकी सेकंड एक्सरसाइज में फर्स्ट 5 क्वेश्चन इसी पे बेस्ड हैं। एक रेशो देगा, बाकी के रेशो आपसे निकलवा लेगा इन the given quadrant. सब बच्चों को क्लियर है या नहीं है?
सर क्लियर है।
बात तो वही हो रही है जैसे हमने 10th में किया था, बस यहाँ क्वाड्रेंट चेंज हो गया। सर सही है? बटालियन तो और भी बहुत सारे हैं, 2-3 बच्चों की आवाज आती है बस।
यस सर, सही है।
मोहम्मद शारिक साहब, मोहम्मद शारिक कौन है? आवाज आ रही है शारिक मियाँ?
अरे भाई बोला करो ना, हाँ ना चू चू, कुछ नहीं बोलते।
सर उनको आवाज नहीं जा रही, उन्होंने कनेक्ट नहीं कर रखी ऑडियो।
उन्होंने ऑडियो कनेक्ट नहीं कर रखी, कितने अच्छे हैं, ये भी अच्छी बात है। शारिक मियाँ बस बैठे हुए हैं ऐसे ही। शारिक मियाँ, ओह सर हो गया ये चीज,
Yes sir.
Good.
Sir.
देखो जी अब देखो सर इधर, शारिक आपको आवाज आ रही है अब? हेलो शारिक,
सर वो लेफ्ट हो गए।
तो अच्छी बात है। आओ सर, चलो जी, हमारे पास क्या है अब दूसरा पार्ट है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ये यूज करेंगे क्वाड्रेंट और दूसरी चीजें आएंगी। देखो आप लोगों ने बचपन में क्या सीखा है, अब सब बच्चे जाग जाओ थोड़ा सा, जैसे ये अलर्ट होके सीखा, अब ये वाला, और ये मैंने आपसे कहा ना सारे पूरे चैप्टर में यूज होगा। अभी तक सर जो आपने सीखा है ना 10th में, देखो ये सीखा था आपने, सीखा था कि भाई साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, ठीक है sir, Cos 90 minus theta क्या होता है, tan 90 minus theta क्या होता है।
Cos theta.
तो आपने सीखा है 90 माइनस थीटा के लिए, लेकिन रेशोज देखो कितने उसके लिए होती हैं। तो ये हमारे पास है सर क्वाड्रेंट। अगर इस क्वाड्रेंट में आप एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हो, एंटी क्लॉकवाइज, तो एंगल होता है सर प्लस थीटा। सब बच्चे जरा ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, ये समझ में नहीं आती है जल्दी से।
आपके पास क्या है, आपके पास है प्लस थीटा और ये है आपका 90। तो अगर 90 में से आप कुछ कम करते हैं तो जब कम करेंगे तो वो हो जाएगा 90 माइनस थीटा, और 90 माइनस थीटा आप आ जाओगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में। ध्यान भी रखना है क्वाड्रेंट कौन सा है और एंगल कौन सा है। और अगर आप 90 में कुछ प्लस करते हो तो अगर 90 में कुछ प्लस करोगे तो वो हो जाएगा 90 प्लस थीटा। ये ला तो माफ कर दे। अगर 180 में कुछ माइनस करोगे तो वो होगा 180 माइनस थीटा, और अगर 180 में कुछ प्लस करोगे तो वो होगा 180 प्लस थीटा। अगर 270 में कुछ माइनस करोगे तो वो होगा 270 माइनस थीटा। सब जाग रहे नहीं जाग रहे भाई? ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, इस पे सारे क्वेश्चंस होंगे। लास्ट तक यही समझ में नहीं आता बच्चों को सर हो क्या रहा है। 270 प्लस थीटा। अब लास्ट है 360। अगर 360 में से माइनस करोगे तो वो होगा 360 माइनस थीटा। अगर 360 में प्लस करोगे वो होगा 360 प्लस थीटा। अगर थीटा को इधर लोगे क्लॉकवाइज तो वो होगा माइनस थीटा। तो इतने तरह के एंगल्स होंगे, इतने तरह की रेशियोज होंगे। अब इतने तरह की रेशियोज का क्या मतलब है, अभी फिर दोबारा से देखेंगे इसको। इतने तरह का मतलब ये है कि आपसे पूछेगा what is sine plus theta, तो प्लस थीटा तो खैर कुछ होता नहीं, वो तो वही रहता है। What is sine 90 minus theta, what is sine 90 plus theta, what is sine 180 minus theta, what is sine 180 plus theta, what is sine 270 minus theta, what is sine 270 plus theta, what is sine 360 minus theta, what is sine 360 plus theta and what is sine minus theta. कितने हो गए सर ये है भाई? 1 2 3 4 10 होंगे पूरे। 5 6 7 8 9 10।
10।
और रेशो कितने हैं हमारे पास है भाई? रेशोज कितने हैं हमारे पास? 6, sine, cos, tan, cosec, sec, cot. तो हर एक के लिए होने ये फॉर्मूले, तो ये 60 फॉर्मूले हैं एक तरह से। कितने?
अब बताओ 60 फॉर्मूले कैसे याद करोगे? आपने तो सिर्फ एक याद रखा है कि sine 90 minus theta sir cos theta होता है, या ये कह सकते हो कि sir sine plus theta sine theta ही होता है। बाकी की कहानी क्या है ये बताओ सर। ठीक है,
जी सर।
देखो अब कहानी सुनो सर, दो चीजें आपको याद रखनी है, सारे फॉर्मूले अपने आप खत्म हो जाएंगे, 60 के 60, all 60 formulas will be same. आपको क्या याद रखना है, जो आपने 10th में सीखा था कि भाई साइन चेंज हो रहा था वहां कॉस में, और कॉस चेंज हो रहा था साइन में, और टेन चेंज होता था कॉट में। मैं उसकी बात कर रहा हूँ 90 माइनस थीटा की, कि भाई साइन 90 माइनस थीटा चेंज होता था कॉस थीटा में, कॉस 90 माइनस थीटा चेंज होता था साइन थीटा में, tan 90 minus theta change होता था कॉट थीटा में, and cot 90 minus theta change in tan. Same cosec change in sec and sec change in cosec. तो पहला रूल तो ये याद रखना है कि if the ratio is changing then sin change in cos, cos change in sin, tan in cot, cot in tan, cosec in sec and sec in cosec. Is this clear or not?
Clear.
Yes sir.
सबसे पहले तो ये चीज है। दूसरी चीज ये है, रेशियो जो चेंज होगा, ratio changes for only 90 and 270, 90 minus plus theta and 270 minus plus theta, इनके लिए रेशियो चेंज होगा। और नो चेंज, नो चेंज 4 180, ठीक है sir, minus plus theta, 360 minus plus theta and minus theta. बस ये दो चीजें याद रखनी है। अभी मैं समझाऊंगा क्या है इसका मतलब क्या है कि भाई 90 और 270 के लिए रेशियो हमारा चेंज होगा, और अगर रेशियो चेंज होगा तो जो सबसे ऊपर लिखा हुआ उस तरह चेंज, साइन चेंज होगा कॉस में, टेन चेंज होगा कॉट में, कॉसेक चेंज होगा सेक में, और फिर 180, 360 और माइनस थीटा के लिए रेशियो चेंज नहीं होगा। अब समझो जरा ध्यान से, हम पहले आइडेंटिफाई करते हैं कि 90 और 270 हमारे पास टेबल में कहाँ है। ये है 90 माइनस थीटा और ये है 90 प्लस थीटा और ये है 270 माइनस थीटा और ये है 270 प्लस थीटा। सर नजर आ रहा है? हाँ सर।
Yes sir.
और ये है साइन, तो Sign हमेशा चेंज होगा कॉस में।
Yes sir.
साइन किस में चेंज होगा? कॉस में चेंज हो जाएगा सर।
तो साइन कॉस में चेंज हो जाएगा 90 के लिए, कॉस थीटा, ये भी चेंज हो जाएगा कॉस थीटा, ये भी चेंज हो जाएगा कॉस थीटा, ये भी चेंज हो जाएगा कॉस थीटा। अब बाकी रह गए 180 minus plus theta, 360 minus plus theta and plus minus theta, तो उनमें रेशो चेंज नहीं होता। अगर रेशो चेंज नहीं होता तो जो रेशो था वो ही रहेगा, साइन है तो साइन ही रहेगा। सर सही है बात, सबको समझ में आ गई कि कहाँ रेशो चेंज होगा और कहाँ रेशो चेंज नहीं होगा? ये बात क्लियर है सब बच्चों को या नहीं? किसमें चेंज हो रहा है 90 में, और किसमें चेंज हो रहा है 270 में। बाकी सब में रेशो चेंज नहीं होता, और ये सबके साथ जाएगा, कॉस के साथ, टेन के साथ, कॉसक के साथ, सेक के साथ, कॉट के साथ।
270।
पहली चीज तो ये। अब क्वाड्रेंट देखो, क्वाड्रेंट प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है?
First
first Quadrant, और फर्स्ट में सारे पॉजिटिव होते हैं।
first.
फर्स्ट में सारे क्या होते हैं?
पॉजिटिव।
पॉजिटिव, तो ये वाला पॉजिटिव आएगा। 90 माइनस थीटा भी फर्स्ट ही होता है, वो भी पॉजिटिव।
फर्स्ट में
पॉजिटिव होगा।
90 प्लस थीटा सेकंड होता है, 90 प्लस थीटा क्या होता है?
पॉजिटिव होगा।
Positive.
Second. अब यहां ध्यान ये रखना है, आप लेफ्ट वाले की बात कर रहे हो और लेफ्ट में साइन है, 90 प्लस थीटा साइन के साथ है, तो यानी कि साइन सेकंड क्वाड्रेंट चेंज हो गए, कॉस आ रहा है, आप कहने लगो कॉस सेकंड क्वाड्रेंट नेगेटिव, नहीं, किसको चेंज कर रहे हैं उसके हिसाब से साइन रखेंगे। तो हमारे पास क्या है, sine 90 plus theta second quadrant है, लेकिन इन सेकंड साइन पॉजिटिव है, तो साइन यहाँ पे पॉजिटिव हो जाए, तो इसका मतलब जो कॉस आएगा वो हमारा पॉजिटिव आएगा। बात समझ में आ गई? Again sine 180 minus theta second quadrant में होता है, सेकंड में साइन पॉजिटिव होता है, तो ये वाला भी पॉजिटिव आएगा।
Yes sir.
अब 180 प्लस थर्ड होता है तो ये नेगेटिव हो जाएगा।
नेगेटिव होगा।
270 माइनस थर्ड होता है, 270 प्लस फोर्थ होता है, 360 माइनस फोर्थ होता है, तो ये सारे नेगेटिव आएंगे। अब बताओ 360 प्लस क्या होता है?
Sir first quadrant.
Very good. और फर्स्ट में सारे क्या हैं?
Positive.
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 ये फिर पॉजिटिव हो गया। अच्छा, माइनस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है?
Sir fourth.
Minus theta fourth, और फोर्थ साइन क्या होगा?
नेगेटिव.
नेगेटिव.
बस सर ये सोचना है। अगर आपने ये सोच लिया तो आप सारे रेशियोज के अपने आप आंसर दे सकते हो। आप जरा देखो ध्यान से, मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, इंशाल्लाह उम्मीद है आप लोगों ने अगर ध्यान से सुना होगा तो ये चीज क्लियर हो जाएगी। ध्यान से देखो, मैं आपसे क्या कह रहा हूं, मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि भाई tan 360 माइनस थीटा क्या होगा? सभी बच्चे जरा ध्यान से, इसमें डरना नहीं है। इसमें दो क्वेश्चन अपने आप से पूछो। पहला क्वेश्चन पूछो, क्या 360 चेंज होता है या नहीं होता?
सर नहीं होता।
वेरी गुड, तो नहीं होता तो 10 बेटे 10 ही रहेगा। अपने आप से दो क्वेश्चन पूछने हैं। दूसरा पूछो 360 माइनस थीटा क्वाड्रेंट कौन सा है?
10
Fourth.
Fourth
और
फोर्थ में 10 क्या होता है?
पॉजिटिव होगा,
अरे
नेगेटिव।
Negative.
Negative नेगेटिव।
negative. बस ये आंसर आ गया, खत्म। सबको क्लियर हुई कुछ बात?
यस
सर
दोबारा से देखो, दोबारा से देखो।
Yes sir.
हम कह रहे हैं सेक 180 प्लस थीटा क्या होगा? तो आप सबसे पहला क्वेश्चन पूछो 180 में चेंज होगा या नहीं होगा?
नहीं होगा।
होगा,
नहीं होगा।
नहीं होगा, तो सेक क्या रहेगा?
sec theta.
Sec.
सेक ही रहेगा।
नहीं होता।
क्वाड्रेंट कौन सा है?
सेकंड।
Sir third.
180 plus बेटे
Third.
Third
third में सेक क्या होता है?
Negative.
negative negative.
negative.
Very good भाई, सबको कुछ क्लियर हुआ थोड़ा बहुत?
Yes sir.
Yes sir.
दोबारा से आओ। हम क्या कह रहे हैं भाई, हमें cos minus theta बताओ क्या होगा। माइनस थीटा में रेशो चेंज होगा या नहीं होगा?
नहीं होगा।
नहीं होगा, तो cos ही
नहीं होगा सर।
नहीं होगा।
रहेगा। क्वाड्रेंट कौन सा है?
Yes sir. Fourth plus रहेगा।
फोर्थ में cos क्या होता है?
Cos theta.
Positive
positive.
Positive.
सब बच्चों को ये समझ में आ गया या नहीं आया?
सर आ गया।
कौन सा बच्चा ऐसा है जिसे अभी डाउट हो रहा है? सर बोलो, किसी बच्चे को डाउट हो रहा हो तो। अब 60 के 60 की टेबल बनाएंगे और अपना आप लिखेंगे। अब जरा देखो इसका फायदा क्या हुआ, ये कहानी क्या है। अब इसकी कहानी सुनो। देखो हमारे पास क्या है, अब ये असल तो वही थे रूल सीखना, लेकिन इसको अप्लाई करना, इसको यूज करना। हमारे पास क्या है बेटे, हमें मालूम है 0, 30, 45, 60 और 90 की वैल्यू हमारे पास है। और अब हम क्या कह रहे हैं, अब हमने सीखा है plus minus, plus minus theta, तो प्लस 30 और माइनस 30 की वैल्यू निकालना सीखेंगे। अभी तक आपने 30 की वैल्यू निकाली है, तो माइनस 30 की वैल्यू क्या होगी वो सीखेंगे। और हम सीखेंगे 90 प्लस माइनस, और हम सीखेंगे 180 प्लस माइनस, और हम सीखेंगे 270 प्लस माइनस, और हम सीखेंगे 360 प्लस माइनस। इन दोनों से मिलके जितनी भी वैल्यूज बन सकती हैं, अब हम उन सारों की वैल्यूज निकाल सकते हैं। क्या मतलब है इसका? मैं आपसे ये कहूं बेटे कि मुझे जो है आप साइन 240 की वैल्यू बताओ। किसकी वैल्यू बताओ?
हाँ भाई, साइन 240।
240।
अब देखो किस तरह से हम कर सकते हैं, आप सब बच्चे देखो ध्यान से। क्या मैं 240 को साइन 180 प्लस 60 लिख सकता हूं? मुझे जो मालूम है वो 0 से 90 तक ही मालूम है, तो एक तो वैल्यू 0 से 90 की यूज करूंगा और एक वैल्यू इधर की 180, 270, 360 की यूज करूंगा, दोनों को मिला के देखूंगा 240 कहाँ बन रहा है। तो मैं 240 को लिख सकता हूँ 180 प्लस 60, लेकिन क्या मैं 240 को साइन 270 माइनस 30 भी लिख सकता हूँ क्या? कोई बच्चा बताओ।
Yes sir.
Yes sir, लिख सकते हैं।
Yes sir.
यस सर।
लिख सकते हैं।
Yes sir.
अब चलो वैल्यू निकालते हैं। अगर हम पहले वाले से निकाल रहे हैं बेटे कि 180 प्लस 60, तो फिर खुद से पूछो क्या 180 में रेशो चेंज होगा या नहीं होगा?
नहीं होगा।
नहीं होगा।
तो ये साइन ही रहेगा।
Yes sir.
Quadrant कौन सा है?
थर्ड है।
Third.
180 plus third, third में साइन क्या होता है?
Minus.
Negative.
Sine 60 की Value क्या होती है?
Negative. √3/2।
तो -√3/2। कुछ समझ में आया सबको?
Yes sir.
Yes sir.
अच्छा देखो जरा ध्यान से, हमारे पास क्या है बेटे, साइन 270 की बात कर रहा है, बताओ 270 में चेंज होता है या नहीं होता?
Yes sir होता है।
Sir होता है।
तो साइन किस में चेंज होता है?
कॉस में।
Cos.
Cos में।
तो cos 30। Quadrant कौन सा है? 270 minus
Third.
Third minus हो
third, third में
Third.
जाएगा, negative.
sine negative.
Negative.
Minus.
Minus
Negative.
Cos 30 की वैल्यू क्या होती है?
Minus √3/2।
√3 by 2.
√3/2.
√3/2।
तो देखो दोनों से आंसर सेम आया,
Yes sir.
Yes sir.
फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब अगर हम इधर से ले आंसर वही आना, ठीक है। तो इस तरह से आपको वैल्यूज निकालना। अब देखो जरा मैं एक चीज और सिखाता हूं आपको। अब जरा देखो मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि भाई मुझे वैल्यू चाहिए साइन 180 की, किसकी?
180।
180। अब जरा देखो मैं क्या क्या लिख सकता हूं इसको। मैं आपसे कह रहा हूं मैं तो 180 को साइन 90 प्लस 90 लिखूंगा। क्या लिखूंगा?
90 plus
अच्छा हम लिख सकते हैं 180 को 180 180 बेटे 270 माइनस,
270 minus 90.
270 minus.
270 minus 90.
हाँ बिल्कुल सही बात है, लेकिन मैं और भी लिख रहा हूँ। क्या मैं इसको 180 माइनस 0 लिख सकता हूँ?
Yes sir.
Yes sir.
क्या मैं इसको 180 प्लस 0 लिख सकता हूँ?
लिख सकते हैं। Yes sir.
अब जो आपने कहा 270 माइनस 9, अब इनकी वैल्यू निकालने की कोशिश करो। सबसे पहले वाला 90 प्लस 90, 90 में चेंज हो जाता है,
यस सर, होता है।
तो साइन किस में चेंज होगा?
Cos.
Yes sir.
तो क्या हो जाएगा? cos 90।
Cos 90।
अच्छा 90 प्लस थीटा जो है क्वाड्रेंट कौन सा हो गया?
Second.
Second.
अब जरा यहां ध्यान रखो एक चीज, आप बच्चे कंफ्यूज होंगे थोड़ा सा। अगर बेटे मैं ये लिखूं कि 90 प्लस 1000, तो क्वाड्रेंट कौन सा होगा? 90 प्लस 1000
सर तो 360 से भी ज्यादा।
है जी, 90 प्लस 1000 कौन सा क्वाड्रेंट होगा?
फर्स्ट।
फर्स्ट होना चाहिए।
तो फर्स्ट होना चाहिए माशाल्लाह। अब ध्यान से सुन लो बेटे, जब भी 90 प्लस होगा तो आपको कुछ नहीं सोचना, 90 प्लस होते ही सेकंड क्वाड्रेंट होता है। कितना होता है?
सेकंड।
सेकंड।
ठीक है, हमेशा सेकंड क्वाड्रेंट होता है, चाहे आगे 1000 ऐड हो रहा हो, 0 ऐड हो रहा हो, 180 ऐड हो रहा हो, 1000, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर 360 माइनस है तो 360 माइनस बस फोर्थ क्वाड्रेंट होगा। क्लियर है ये बात?
Yes sir.
हमें नहीं सोचना कि कितना है, बस प्लस थीटा, थीटा कुछ भी हो, 90 प्लस सेकंड, 360 माइनस फोर्थ, तो ये हमारा सेकंड क्वाड्रेंट है। और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है और कॉस 90 होता है 0। तो कितनी वैल्यू आ गई भाई? अब बताओ मुझे। हाँ भाई, साइन 180 माइनस 0, तो 180 में चेंज नहीं होता, साइन 0 होगा, क्वाड्रेंट सेकंड है, 180 माइनस थीटा पॉजिटिव होगा और साइन 0 0 होता है।
नहीं
यस।
Yes
Yes sir.
तीसरा वाला बताओ, साइन 180 प्लस थीटा चेंज होगा या नहीं होगा?
सर नहीं होगा
तो नहीं होगा।
तो साइन आएगा।
तो साइन जीरो रहेगा।
क्वाड्रेंट कौन सा हो गया?
थर्ड।
थर्ड।
थर्ड में साइन
Zero.
Negative.
Negative, लेकिन जीरो तो साइन 0 तो 0 होता है, तो नेगेटिव 0 भी तो 0 ही आएगा।
Negative.
समझ में आ गया?
जी Sir.
Yes sir.
अब साइन 270 है, बताओ क्या होगा साइन 270 का?
Cos 90 minus
Cos 90 minus cos 90।
cos 90, Quadrant कौन सा है? 270 माइनस Third में
third.
Third.
Sine
Minus cos.
Minus
Minus
cos 90 क्या होता है?
minus minus
0.
minus 0 कितना होगा?
0 0।
-0 0।
बताओ सब बच्चों को समझ में आया या नहीं आया?
जी सर।
Yes sir.
Sir आ गया।
जी सर आ गया।
जल्दी से जल्दी से आंसर दो। साइन 120 कितना होता है, कौन बताएगा?
90 plus 6
answer दो ना।
√3/2।
है जी,
√3/2। Sir √3/2 होगा।
√3/2। भाई वाह भाई वाह भाई वाह, वेरी गुड। चलो बताओ बताओ मुझे cos 300 कितना होगा? Cos 300 कितना होगा?
सर ये √3/2 होगा।
Sir √3 by
जी
Sir 1/2, 1/2.
√3/2।
sir minus
1/2 किसने बोला, नाम बताओ।
1/2.
Sir -1/2,
-1/2.
अरे 1/2 किसने बोला था?
-1/2. Ayan Ali.
Ayan.
Shaheen.
Minus या प्लस?
Sir
Minus.
कौन सा Quadrant है ये?
Minus.
300।
Sir fourth
4
और कॉस है ये, कॉस फोर्थ में क्या होता है?
फोर्थ है सर, प्लस होना चाहिए। प्लस होता है,
positive.
plus.
तो फिर माइनस कहां से आ गया?
प्लस होता है, पॉजिटिव होगा।
तो फिर माइनस कहां से आ गया? अच्छा खासा 1/2 कहते कहते माइनस कहने लगे। बेटे कॉस 360 माइनस 60 होगा तो ये चेंज नहीं होगा, कॉस ही रहेगा। क्वाड्रेंट फोर्थ है, पॉजिटिव है, कॉस 60 1/2 होता है, बस खत्म। सर सबको समझ में आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
दूसरी चीज सीखो बस अब लास्ट होगा क्या हमारे पास, अगर क्वाड्रेंट दिए हुए हैं, इसको बेटे लेकिन प्रैक्टिस कर लेना तभी दिमाग में रहेगा ये, बहुत सारी चीजें एक साथ है ना, मतलब अगर मैं एज ए फॉर्मूले के हिसाब से बताऊं तो ये 100-200 फॉर्मूले एक साथ बैठते हैं, बट कॉन्सेप्ट वो छोटा सा ही। अब देखो जरा ध्यान से, होता क्या है, अगर आप एंगल में, ये मान लो मेरा थीटा एंगल है और इस थीटा में आपने 90 प्लस कर दिया, तो इस थीटा में अगर आप 90 प्लस करोगे तो वो यहां पहुंच जाएगा, तो क्वाड्रेंट हो जाएगा चेंज। अगर क्वाड्रेंट चेंज होगा तो फिर वैल्यू भी चेंज हो जाती है, कम से कम प्लस माइनस तो हो ही जाती है। बात समझ में आ रही है? अगर आप इसमें 180 प्लस करोगे तो भी क्वाड्रेंट चेंज हो जाएगा, अगर 270 प्लस करोगे तो भी क्वाड्रेंट चेंज हो जाएगा।
Yes sir.
लेकिन अगर आप इस एंगल में 360 प्लस करोगे तो ये वापस यहीं आ जाएगा। अगर ये 30 है और 30 में 360 ऐड कर दो तो वो हो जाएगा 390। क्या हो जाएगा? आप फिर 360 ऐड कर दो तो वापस यहीं आ जाएगा, वो हो जाएगा 750।
390.
तो अगर 360 ऐड करते हैं तो लोकेशन, सिचुएशन, पोजीशन कुछ भी चेंज नहीं होता। अगर चेंज नहीं होता और आपको पता है अगर एंगल चेंज नहीं हो रहा है, क्वाड्रेंट चेंज नहीं हो रहा है, तो आपने तो रेशो पढ़ा है सिमिलर ट्रायंगल कि भाई रेशो फिर सेम रहता है, तो जो साइड्स का रेशो है P by H, B by H, P by B, वो सब सेम रहेगा, तो वैल्यू चेंज नहीं होती है। तो अगर हमारे पास जो एंगल है वो 360 का मल्टीपल है तो हम उसे 360 के मल्टीपल्स के कोई फर्क नहीं करते। मतलब इधर देखो, अगर हमसे कहे कि साइन 750 की वैल्यू बताओ, किसकी वैल्यू बताओ?
Sine 750।
750। अब 750 तो हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन हम ये सोच सकते हैं कि भाई 360 का मल्टीपल होता है 720, उसका भी ट्रिपल होता है 1080, उसका भी होता है 1440। ये थोड़े से 360 के मल्टीपल याद रखना और फिर देखना उसके आसपास है क्या एंगल। तो 750 720 के आसपास है, यस और नो?
सर यूट्यूब पे देख देख के याद है एंगल।
हाँ जी, क्या बात है, यूट्यूब पे देख देख के। तो ये हो जाएगा 720 प्लस 30, कितना हो जाएगा भाई? 720 प्लस 30।
720 प्लस
अब 720 को मैं लिख सकता हूं ट्वाइस ऑफ 360 प्लस 30। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि इस 2 को कंसीडर करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ कंसीडर करो 360 प्लस थीटा। क्या कंसीडर करो? हाँ भाई, ये जो मल्टीपल आया 360 का, ये 1 टाइम हो, 2 टाइम हो, 1000 टाइम हो, 100 टाइम्स हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हमें तो 360 प्लस प्लस या माइनस को देखना है।
30।
तो 360 प्लस थीटा बताओ चेंज होगा या नहीं होगा? हाँ भाई, साइन 360 प्लस
नहीं होगा।
नहीं होगा।
तो नहीं होगा।
थीटा चेंज नहीं होगा, तो साइन 30 आ जाएगा।
नहीं होगा।
नहीं होगा।
और 360 प्लस थीटा क्वाड्रेंट कौन सा है?
First.
First. First में सारे पॉजिटिव, तो साइन 30 की Value,
Yes. 1/2।
1/2।
तो साइन 750 की वैल्यू 1/2 होती है, बस ये याद रखना। ऐसे निकालेंगे जो 750 के मल्टीपल्स होंगे। सर क्लियर है ये बात?
Yes sir.
हाँ भाई बच्चा party.
Yes sir.
अब एक Last वाली कहानी समझ लो बस।
Yes sir.
आपका ये एक्सरसाइज माशाल्लाह बहुत अच्छे से समझ में आ गया आपको, उम्मीद तो यही है। आपसे क्या कहेगा बेटे कि साइन 3 पाई बाई 2 की वैल्यू निकालो। किसकी वैल्यू निकालो? साइन 3 पाई बाई 2 की। तो आपको करना क्या है, पाई से डरना नहीं है, पाई की जगह 180 रख देना है। पाई की जगह क्या रख देना है?
180।
180।
तो आप वैल्यू देखो कितनी आ गई, 3 इंटू 180 बाई 2 कितनी आ गई भाई?
270।
तो बस अब साइन 270 की वैल्यू निकाल दो। तो जहां भी पाई आपको मिल जाए आप उसको सलाम करके उसकी जगह 180 रख देना।
करना है।
ठीक है जी
सर 1 आएगी।
भाई, बात समझ में आ गई सबको?
Yes sir.
अब एक क्वेश्चन मुझे करके दिखाओ। आपसे कह रहा है cosec -14 10 degree, ये आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बताओ इसकी वैल्यू क्या होगी? cosec -14 10। और मैं आपको एक असाइनमेंट डाल रहा हूं, उसको सबको सॉल्व करना है। पहली वाली एक्सरसाइज और दूसरी एक्सरसाइज सब बच्चों को सॉल्व करनी है। पूरा वर्कशीट मैं अभी आपको इंशाल्लाह डाल रहा हूँ आपके ग्रुप, या मैं उस पर डाल दे रहा हूँ गूगल क्लासरूम पे, वहां से डाउनलोड कर लीजिए, वहां पड़ा रहता है हमेशा। बताओ भाई cosec -14 10 की वैल्यू क्या होगी? सब बच्चे जल्दी से फटाफट।
अल्लाह मेरी तौबा है।
Sir 2. Sir 1/2 1/2।
हाँ जी सर, देखो यहाँ ध्यान ये रखना है।
Sir 2.
हाँ जी सब सुन लो जरा बच्चे, अब सब लास्ट वाली चीज है, बस उसे सुन लीजिए। एक्चुअली होता क्या है, कॉसक माइनस 14 10, सबसे पहले माइनस को हटाना है। तो माइनस को हटाने का क्या तरीका है, ये है कॉसक माइनस थीटा। क्या है ये? Cosec minus theta. 1410 हो 4010 10 हो, उससे कोई मतलब नहीं है, आपको ये थीटा समझना है। अब कॉसक माइनस थीटा का मतलब ये बताओ, माइनस थीटा में रेशो चेंज होता है या नहीं होता?
नहीं होता।
माइनस थीटा में
नहीं, नहीं होता।
नहीं होता।
नहीं होता, तो ये कॉसक ही रहेगा। तो सर ये रहेगा कॉसक 14 10। अब मुझे ये बताओ कि ये जो क्वाड्रेंट है माइनस थीटा कौन सा है,
4.
और फोर्थ में कॉसक क्या होता है,
Negative.
तो ये हो जाएगा नेगेटिव।
Negative.
तो इसका मतलब कॉसक माइनस 14 10 माइनस कॉसक 14 10 हो जाएगा। ये वाली बात सबको समझ में आ गई।
Yes sir.
अब बाहर नेगेटिव तो बाहर आ गया, अब ये 1440 के आसपास है ये जो है जी। मैं भी बताओ क्या कह रहे हो डॉक्टर, मैं भी कुछ कह रही हो या ऐसी हैंड रेज कर रही हो? तो ये 1440 माइनस 30 है। हाँ भाई 1410 क्या होगा, 1440 माइनस 30। और 1440 जो होता है बेटे वो 4 टाइम्स होता है 360 का, 4 टाइम्स। तो 360 माइनस थीटा ये हमारे पास हो गया, ठीक है जी। अब बताओ 4 को तो हमें कंसीडर करना नहीं है, मल्टीपल को तो हमें चाहिए नहीं, तो हमें सिर्फ कंसीडर करना है 360 माइनस थीटा को। तो 360 माइनस थीटा का आप सोचो कि भाई 360 माइनस तो चेंज नहीं होता, तो ये आएगा कॉसक 30, लेकिन क्वाड्रेंट फोर्थ है तो ये आएगा नेगेटिव। लेकिन यहां ध्यान ये रखना है पहले से एक नेगेटिव और है, तो माइनस माइनस क्या हो गया भाई,
10 प्लस हो गया।
प्लस हो गया। और कॉसक 30 होता कितना है,
2।
2.
2.
ये आंसर है जी सर, ठीक है,
Yes sir.
बस ये है जी आंसर।
Yes sir.
Yes sir.
तो कोशिश कर लीजिए बेटे पूरी एक्सरसाइज करने की, मैं इंशाल्लाह वर्कशीट अपलोड कर रहा हूँ गूगल क्लासरूम में, उसके क्वेश्चंस कर लीजिए।
सर ये एक बार फिर से रिपीट कर दीजिएगा।
बोलो
तो यहाँ पे कॉसेक -1410 डिग्री है, तो यहाँ पे माइनस क्यों लगाया गया कॉसेक के साथ 1410 डिग्री के साथ?
पहले बेटे, सबसे पहले तो ये देखो ना कि कॉसक माइनस थीटा क्या होता है।
Cosec theta.
नहीं, क्वाड्रेंट कौन सा है ये? माइनस थीटा क्वाड्रेंट कौन सा होता है?
Fourth quadrant.
तो फोर्थ में कोसक क्या होता है?
नेगेटिव सर, समझ गए।
तो फिर माइनस कोसक थीटा आएगा ना बेटे।
यस सर, समझ गए।
तो सबसे पहले तो आप इस माइनस को बाहर निकालोगे, फिर 14 10 पे अप्लाई करोगे, 14 40 माइनस 30, तो 360 माइनस थीटा, फिर उससे सॉल्व करोगे। सर क्लियर है सब बच्चों को?
Yes sir.
तो मैं ये पूरा सॉल्यूशन भी, इसकी वीडियो भी और इसका पूरा असाइनमेंट भी आपके उस पर डाल रहा हूँ, आप लोग माशाल्लाह से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है?
Yes sir.
चलो जी, ऑल the best. अस्सलाम वालेकुम।
अल्लाह हाफिज़।
जी बेटे,
अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम सर।
अस्सलाम बेटे।